जिसके मन की जैसी अवस्था है वो वहीं से साधना आरम कर धीरे-धीरे अग्रसर होता जाता है। एक साधारन मनुष और्डिनरी मैन को ही लीजिए। यदि उसे आरम से ही निर्गुन ब्रह्म का चिंतन या समाधी के सम्मद में उपदेश दिया जाए तो वो कुछ भी धारना नहीं कर सकेगा। उसे अच्छा भी नहीं लगेगा। एक दो दिन प्रत्न करके छोड़ देगा। किन्तो यदि उसे फूल बेलपत्ती लेकर पूजा करने दिया जाए तो वो समझेगा कि मैंने कुछ तो किया है। उसका मन भी कुछ छण के लिए थोड़ा स्थीर होगा। इससे उसे आनन भी मिलेगा। उसके बाद वो क्रमश इस अवस्था का अतिक्रमण करता है। पहले पूजा आरम की। कुछ दिन बाद अपने आप मालूम होने लगेगा कि जब करना अच्छा है। तब जब कि संख्या बढ़ जाएगी। और फिर कुछ दिन बाद मालूम होने लगेगा कि ध्यान करना अच्छा है। तब केबल ध्यान करने की इच्छा होगी। इसी तरह मनुष्ट क्रमश लक्ष की ओर अगरसर होता जाता है। इसी को कहते हैं स्वाभविक उन्नती नैचरल ग्रोथ। इस उपाय से मन जो भी प्राप्त करता है वो कभी नश्ट नहीं होता। मान लीजिए आप इस आंगन में हैं और आपको इस चत पर जाना है। पहले ये जान लेना होगा कि सीड़ी कहां है। तब कहीं आप सीड़ी से चड़कर उपर जा सकते हैं। ऐसा न कर यदि आपको कोई आंगन से उचाल दे तो आपको बहुत कश्ट होगा और उससे विपत् है। प्रश्न कोई एक भाव मेरे लिए हानिका रख है ये जानने के बाद भी यदि वो मन में बार बार उठे तब क्या करना चाहिए। महराज, सोचेगा कि ये भाव मेरे लिए अतन्त विग्न कर है, मेरा परमशत्रू है, मेरा सर्वनाश कर सकता है। ये विचार आप बारं बार अपने मन पर अंकित इंप्रेस कर लिजी, देखिए अपने आप ही ये भाव मन से चला जाएगा। मान लिजीए ये जो लड़का आपके सामने बैठा है, उसके सम्मन में आप अपने मन में बिचार उठा रहे हैं कि वो कुछ भी नहीं है, बिल्कुल तुछ है। तब देखेंगे कि उस लड़के के सम्मन में आपके मन में कोई शंसकार इंप्रेशन नहीं होगा। उसकी तरप मन फिर बिल्कुल नहीं जाएगा। एक और दिश्टंथ लेजिए, एक बच्चे का, वो नहीं जानता कि विश खाने से क्या होता है। उसके पास विश पड़ा रहे तो भी वो डरता नहीं। किन्तो आप थोड़ा सा विश देख ले तो सिहर कर बाप्रे कहते हुए दस कदम पीछे हट जाएंगे। क्योंकि आप जानते हैं कि विश खाने से आदमी मरता है। मन का बड़ा विचित्र है। जो सिखाएंगे वही सिखेगा। पहले आदर्ष, आइडियल, फिक्स होना चाहिए। भगवान ही जीवन की एक मात्र आदर्ष है। आदर्ष को कभी भी नीचे मतला ये। आइडियल मस्ट नेवर वी लोर्ड। अनोर रनियन, महतो महियान। वे चुद्र वस्तु से भी चुद्र हैं। फिर इस सौर मंडल, सोलर सिस्टम से भी बड़े हैं। वे सर्वत्र, सर्वदा विराजमान हैं, ये जानना होगा। वे आपके भीतर भी हैं, मेरे भीतर भी हैं। और जीव, जन्तु, उद्भीत, सभी के भीतर हैं। पर हाँ, कहीं कहीं उनका प्रकाश अधिक है और कहीं कम। किन्तु, सर्वत्र वे ही विराजमान हैं। थोड़ा परिश्रम कीजिए, देखेंगे इसमें कितना आनन्द है। संसात तो देख लिया, अब इस ओर एक बार देखिए। नौक ए और इट शल बी ओपन अंटू यू। दस्तक दो, दर्वाजा खुलेगा, परदा गिरा हुआ है, उसे हटा कर देखना होगा। इस माया के घेरे के बाहर जाना कोई कठीन बात नहीं, अति सहज है। जरा लग तो जाईए, देखेंगे की दुनिया अन्न एक प्रकार की हो गई है। प्रशन, शास्त्र इत्तादी में जो बाते हैं, उन सब पर क्या बिश्वास किया जा सकता है। महराज, हाँ, वे सब सत्त हैं। लोकों के कल्यान के लिए यूग-यूग से ये सब वैवस्थाई कियेगी यही हैं। वो सब मानना चाहिए। शास्त्रों के कर्म रखने होंगे, नहीं तो नहीं चलेगा। ये कर्म ही आपको आखिर तक ले जाएंगे। कर्म है तो अनादी पर उनका अंत है। जब आपको सत्यपल अब्धी होगी, तब वे कर्म अपने आप ही ज़र जाएंगे। प्रशन आहर आदी किस तरह करना चाहिए। महाराज बहुत कठिन प्रशन की आपने। इसका उत्तर देना बड़ा कठिन है। मनुष्का सारज़ी गठन इतना भिन है कि सब लोगों के लिए एक ही नियम नहीं बनाया जा सकता। मान लीजिए कोई बस्तु मुझे सहन होती है पर आपके शरीर को नहीं सहन होती। मेरा शरीर सिस्टेम किसी बस्तु को ग्रहन एसिमिलेट कर सकता है। आपका शरीर शरायत उसे ग्रहन न कर सके। इसलिए हम लोगों के गीता आदिशास्त्रों में आहर के सम्मंद में विशेश रूप से कुछ कहा नहीं गया है। गीता में आहर सम्मंदी जो उलेक है वो केवल एक साधरन बिभग जनरल क्लासिफिकेशन है। साधरन तोर से यही कहा जा सकता है कि भोजन भारी न हो। यह साधरनी बनाए रखकर जिसके पेट में जो सहता है वैसा भोजन किया जा सकता है। उप्देश नाम महत्य नाम नाम केवल नाम जपो। खूब कर्म करो और नाम जपो सब कर्मों के भीतर उनका नाम जपो तो सही इस नाम का पईया सभी कर्मों के बीच चले तब तो होगा करके देखो एक दम सारे ताप शान्त हो जाएंगे कितने ही महापातकी इस नाम का आच्रय ले शुद्ध, मुक्त, आत्मा हो गए खुब विश्वास करो नाम और भगवान पर नाम और नामी एक कर डालो भगवान ही के नाम के रूप में भक्त के हिर्दय में निवास करते हैं भगवान को खुब पुकारते रहो निर्जन में अकेले बैठ कर उन्हें पुकारना चाहिए और बीच-बीच में प्रात्थन करो मुझ पर कृपा करो, मुझे सद्धा भक्ती दो इतनी आंतरिक्ता से पुकारो की आसों की धार बहने लगे मन और मुख एक करना होगा संसार की सभी बस्तों को हरी मैं दिखना सोचना मेरे हरी सर्व भूतों में विराजमान है ऐसा करते करते ही त्रिनादफी सुनीच हो जायोगे सब के पास बैठना पर सुनना के बल हरी कथा यह जानना की जिस अस्थान में हरी गुनानु कितन नहीं होता वो अस्थान शश्मान के समान है इस हरी नाम के प्रताप से शश्मान के भूत तक भाग जाते हैं उनका नाम जपो, उन्हें पुकारो वे तो अपने ही हैं, वे दर्शन क्यों नहीं देंगे उनके पास सब बतलाओ, वे सही रास्ता दिखा देंगे जित करनी है, तो उनके पास करो वे सब पूर्ण कर देंगे दिख्चा और क्या है? तुम्हें जिस नाम में रूची है, तुम वही नाम जपना विश्वास रखकर मन की इच्छानूसा नाम करने से ही हुआ केबल दिख्चा ले लेने से नहीं बनेगा ध्यान धारना करनी होगी उन्हें हिदर से पुकारना होगा उन पर और भी विश्वास हो, प्रेम हो इसलिये एक को मांते हुए काम करना चाहिए अभी खुब ध्यान करो पहली अवस्था में प्रात्थना करना अच्छा है उन्हें पुकारना, उनका महिमा किर्टन करके उन से प्राथना करना भगवान को पुकारना और कहना हे भगवान ये चंद्र सोरे तुमारे है, ये सृष्टी तुमारी है तुम दयामय, सरवग्य, अंतरियामी हो, तुम मेरे प्रती दयावान हो मुझे सदबुद्धी दो, सृध्धा दो, भक्ती दो, प्रेम दो ये कहते हुए उन्हें पुकारना चाहे हजारों काम रहे या जो भी हो, प्रती दिन दोनों समय उनका स्मरन मरन करना न भूलना बेमन को शुद्ध करने के लिए, शरीर को निर्मल और निश्पाप करने के लिए उनके नाम का जब और ध्यान भजन छोड़, दूसरा कोई उपाय नहीं है बे बड़े सहज हैं, एक दम अपनी हैं, उन्हें अपना बना डालो, उन्हें के हो जाओ प्रिय वस्तु यदि दोलब हो, तो वो परम प्रिय हो जाती है नाम जपू, नाम सुनो, नाम ही भगवान है, नाम न ले, जो भी करोगे, उसे गुरत धंदों में भटकते फिरोगे साधन भजन बड़ी निष्ठा सहीत साधन भजन करते जाओ, एक दिन भी नागा मत करना, चाहे अच्छा लगे या ना लगे, नियमित समय पर आसन लगा कर बैटना, यदि ऐसी निष्ठा के साथ कम से कम तिन वर्ष भी कर सको, तो देखोगे कि भगवान पर प्रेम आएगा तब आप ही आप भगवान को पुकारने की इच्छा होगी, प्रेतन करके भी मन को दूसरी ओर नहीं ले जा सकोगे, जब मन की ऐसी अवस्था होगी, तब जब ध्यान करके खूब आनन्द पाऊगे